Cytoplasmic organelles, the lysosomes. First the contents, definition of lysosomes, role of lysosomes in the cell and the phagosomes. Students, सबसे पहले इसको डिफाइन करने से पहले let we focus on its name. Lysosome, lysolysis से निकला। लाइसिस का मतलब है ब्रेक डाउन करना, किसी चीज़ की ब्रेक डाउन कर देना। तो सोम मीन बॉडी। तो लाइसोसोम एक ऐसी ऑर्गेनेली है सेल के अंदर जो बेसिकली डिफरेंट मालिक्यूल्स की ब्रेक डाउन करके उनको जो है वो सिंपल मालिक्यूल्स में कंजर्व कन्वर्ट करेगी, जो फिर सेल के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएंगे और या फिर साइटोप्लाज्म का हिस्सा बन जाएंगे। तो बाय डेफिनेशन अगर हम कहें तो लाइसोसोम क्या है? It is a membrane bounded organelle, single membrane bounded organelle which is present in the cytoplasm and contains hydrolytic enzymes. Hydrolytic enzymes कहते हैं ऐसे एंजाइम जो ब्रेक डाउन करते हैं। हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस कहते हैं वाटर की मौजूदगी में ब्रेक डाउन करने को। तो जितने, जैसे अगर मैं सिंपल लाइसोसोम से हट कर बात करूं तो हमारे जितने भी डाइजेस्टिव ट्रैक के एंजाइम्स हैं वो सारे के सारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स हैं। Means they break down the substances in the presence of water, water को यूज़ करते हैं। लाइसोसोम के जो एंजाइम्स हैं they are acid hydrolysis. Acid hydrolytic enzymes mean कि those are the enzyme which are working in the acidic conditions. तो ये एसिडिक एनवायरनमेंट के अंदर क्या करते हैं, वर्क करते हैं। रोल ऑफ लाइसोसोम्स, लाइसोसोम का अगर इंपॉर्टेंस देखें, इसका वर्क देखें, तो जैसे इसका नेम ही इंडिकेट कर रहा था, इसका जो रिलेशनशिप है toward the breakdown of molecules है। अब जैसे एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, अमीबा है, उसका जो भी फूड है वो फूड वैक्यूल की फॉर्म में उसके बॉडी के अंदर आ जाता है। अब जो फूड वैक्यूल के अंदर फूड को डाइजेस्ट करना या ब्रेक डाउन करने का काम है, ये लाइसोसोम करता है। जैसे ही लाइसोसोम उस फूड वैक्यूल के साथ मर्ज करेगा तो लाइसोसोम के एंजाइम फूड की ब्रेक डाउन करेंगे और वो फूड जो है वो that will be absorb by the cytoplasm. तो साइटोप्लाज्म के अंदर वो एब्जॉर्ब हो जाएगा। अब इस फूड में क्या हो सकता है? फूड के अंदर कार्बोहाइड्रेट्स हो सकते हैं, लिपिड्स हो सकते हैं, प्रोटीन्स हो सकती हैं और न्यूक्लिक एसिड्स हो सकते हैं। तो इट मीन्स कि जो लाइसोसोम है उसके पास ये सारे एंजाइम्स इनकी ब्रेकडाउन के लिए होने चाहिए। तो इसलिए जब भी हम इसको लिखते हैं तो we say that the lysosome contain acid hydrolysis of carbohydrates, proteins, lipids and the nucleic acid. ये लाइसोसोम के पास एसिडिक कंडीशन में काम करने वाले एंजाइम्स हैं, लेकिन वो एंजाइम्स हैं जो कार्बोहाइड्रेट की ब्रेकडाउन भी करेंगे, लिपिड्स की भी करेंगे, प्रोटीन्स की भी करेंगे और डीएनए और आरएनए की भी करेंगे। अच्छा, इसके अलावा जो दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन, एक तो ये होगा कि जो बाहर से आने वाला मटेरियल है उसकी ब्रेकडाउन करनी। अच्छा, सेम यही काम जो है वो हमारे वाइट ब्लड सेल्स भी करते हैं। वाइट ब्लड सेल्स में आपको होता है कि अगर हमारी बॉडी के अंदर कोई जर्म्स एंटर हो जाएँ तो वाइट ब्लड सेल की जॉब है कि उसको इनगल्फ कर जाना, उसको ईट अप करना, कोई बैक्टीरिया है या कोई और चीज़ है। तो अब वाइट ब्लड सेल जब उन जर्म्स को ईट अप करते हैं तो उसके अंदर लाइसोसोम्स होते हैं वाइट ब्लड सेल के पास, जो क्या करेंगे, बैक्टीरिया की ब्रेक डाउन कर दें, उसको किल कर देंगे।
लाइसोसोम का अनदर इंपॉर्टेंट फंक्शन, यानी एक तो वो होगा कि बाहर से आने वाले मटेरियल की ब्रेक डाउन करनी, दूसरा ये है कि अगर कुछ ऑर्गेनेलीज या मालिक्यूल्स जो सेल के अंदर ओल्ड हो चुके हैं, जो प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया का काम होता है एनर्जी प्रोड्यूस करना, लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया बहुत जल्दी एक्सपायर कर जाते हैं, तो वो माइटोकॉन्ड्रिया जो आप काम नहीं कर रहे हैं तो फिर क्या किया जाता है कि उसकी ब्रेकडाउन करने के लाइसोसोम को सेल ऑर्डर करता है, लाइसोसोम माइटोकॉन्ड्रिया को इनगल्फ करेगा और उसकी ब्रेकडाउन कर देगा। तो इस तरह से सेल के अंदर जो ओल्ड मटेरियल है उसकी ब्रेकडाउन करना और जिससे उसकी मटेरियल जो है रिसाइकल होंगे, this is the job of the lysosomes. तो लाइसोसोम के फिर दो जॉब्स हैं, एक फॉरेन मटेरियल की ब्रेकडाउन करना और दूसरा ओल्ड मटेरियल जो सेल के अंदर है, ऑर्गेनेलीज हैं या कोई और चीज़ है, उसकी ब्रेकडाउन करना। Here we the structure of lysosomes. अच्छा, लाइसोसोम अगर हम बेसिकली देखें तो इसकी फॉर्मेशन होती है by those vesicles which are released from the Golgi apparatus. तो गोल्जी अपरेटस से जो वेसिकल अलग होता है वो लाइसोसोम है। This is a lysosome. Lysosome क्या करता है कि जो बाहर से फूड वैक्यूल की फॉर्म में मटेरियल आता है, ठीक है, उसके साथ ये कंबाइन करता है। यहाँ अगर हम देखें तो this is a food food vacuole है। फूड वैक्यूल, ये फूड मटेरियल जैसे ही फूड वैक्यूल की फॉर्म में बॉडी के अंदर एंटर होगा तो फिर इस फूड वैक्यूल और लाइसोसोम के दरमियान आपस में मर्जिंग होगी। मर्ज का मतलब है दोनों फ्यूज़ करेंगे एक दूसरे के साथ। इन दोनों के फ्यूज़ करने से जो स्ट्रक्चर बनता है उसको हम सेकेंडरी लाइसोसोम भी बोलते हैं और इसके अलावा फेगोसोम का नाम भी दिया जाता है। अब जो फेगोसोम है इसके अंदर ये फूड की प्रॉपर डाइजेशन होगी, एब्जॉर्ब हो जाएगा और अनडाइजेस्टेड फूड जो है वो फिर सेल से बाहर एक्सपेल कर दिया जाता है। फेगोसोम को अगर हम देखें, अभी हमने जैसे देखा है कि जो लाइसोसोम शुरू में गोल्जी अपरेटस से बना है that is actually the primary lysosome या इसको सिंपली लाइसोसोम कहते हैं। और उसके बाद फूड वैक्यूल, जैसे अमीबा है तो अमीबा ने अपना फूड या फूड वैक्यूल की फॉर्म में सेल के अंदर लेकर गया है। पैरामीशियम है तो वो भी क्या करता है कि उसका जो भी फूड होता है वो फूड वैक्यूल की फॉर्म में सेल के अंदर लाता है। अब जो फूड वैक्यूल है और जो लाइसोसोम्स हैं दे विल मर्ज टुगेदर, वो दोनों अपने फ्यूज़ करते हैं। दोनों के फ्यूज़ होने से फेगोसोम बनता है या इसको सेकेंडरी लाइसोसोम कहते हैं। अब ये जो फेगोसोम है इसके अंदर एक्चुअली डाइजेशन हो रही है। लाइसोसोम के एंजाइम्स जो हैं they are breaking down the food particles. Food particles की ब्रेक डाउन होगी, then after break down phagosome के अंदर जब फूड डाइजेशन हो जाएगी, फूड की ब्रेक डाउन हो जाएगी, that will be absorb by the cytoplasm. Cytoplasm सारा फूड एब्जॉर्ब कर लेगा और वो जो अनडाइजेस्टेड फूड होगा वो फिर एक रूडिमेंट्री फॉर्म में या कह सकते हैं कि अनडाइजेस्टेड वेसिकल के फॉर्म में बॉडी से बाहर एक्सपेल आउट कर दिया जाता है।